हाला फ्रेंज वल्कम बैक टो आचानल आज हमें क्यूट सा डेकोर आइटम बनाएंगे कैदबरी लिकेबल्स के एम्टी बॉक्सेज यूज़ करके इसे मैंने इस तरह से ब्लैक कलर से पेंट कर लिया इन्हें आप कोई भी कलर कर सकते हैं मैंने या ब्लैक किया है अब इसका बॉटम जो है इस तरह से इसे फिक्स कर लेंगे तो कप का शेप बन जाता है यह मैंने सूपव ऐर ड्राइक ले लिया है ब्लू और ग्रीन को मिक्स करके इस तरह से मैं कैक्टस बना रही हूँ एड्राइक ले से काम करना बहुत इजी है बिगिनर्स भी काम कर सकते हैं इस तरह से कैक्टस को शेप देके मैंने देखे बना लिया है कि बेसिक शेप जो है हो चुका है अब इस तरह पें पिंक कलर से जमें फ्लाज बना रही हूँ इसे और थोड़ा क्यूट अच्छा दिखने के लिए और इसमें एक तूद्पिक इंसर्ट कर लेंगे हम ताकि इसे बेस मिले यह सांड है मिर पस इसमें भर लिया है अब इस में से क्यारम सको लेंगे कि अब दूसरा ब्रया मैं इसी तरह से क्याट टेशी बना रही हो औरा नग शेप देखे इस इस तरह से सर्कल्स बना लेंगे हैं तीन सर्कल्स को है जॉइन कर लेंगे अटाच कर लेंगे एन उस पर इस तरह से प्रिक कर लेंगे थोड़ा टेक्शर देने के लिए यह वाला सूप चुका है इसे बाजू में रख दिया यह देखिए यह भी रेडी हो गया है कैसी लगी आपको यह डिया वाई जरूर बताईएगा थोड़ा और डिटेलिंग दे देंगे स्केच्छ पेंट से इस पर हम इस तरह से कलर लगा देंगे जैसे केक्टस को होता है यह कुछ क्लोफुल स्टोंज है मेरे पास उसे मैं इस तरह से सजा रही हूँ कि आप थोड़ा राइस लइड से운 सजा सकते हैं अग्धिये यह हो गया है इस मेंने इल्ड़ लगा लिया कि इस तारह की ले सैं मेरे पास पतली सी उसे मैं इस तरह पर लगा दूंगी इस पर आप चाहें इन्हें पेंट भी कर सकते हैं मैंने लेस लगा लिया आपको ये डियाइवाई कैसी लगी जरूर बताएगा थैंक ये सो मच पर वाचिंग दे वीडियो